Dear all, this is Farooq Azam and you are watching OXBRIDGE Talks. आज मैं आपके लिए बेहतरीन वीडियो लेकर आ रहा हूँ, जहाँ मैं आपको ये समझाने जा रहा हूँ कि वर्ब का V2 हम कहाँ लगाते हैं, राइट। एंड आज वर्ब के V2 को हम लोग दोनों तरह से सीखेंगे, active में भी और Passive में भी। Active आपने टेंस में सीखा है एंड अभी मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ Passive वर्ब का V2, ठीक है। मैं आपको सिखाऊंगा पहले दिए गए सेंटेंस active को Passive करना, ठीक है। Hi audience, hi, look at me. पहले active को Passive करना सिखाएंगे, उसके बाद फिर मैं आपको इंट्रोगेटिव को Passive करना सिखाऊंगा, फिर मैं आपको नेगेटिव को Passive करना सिखाऊंगा। आप बोर्ड पे देख सकते हैं। अभी मैं आपको लेके चलता हूँ फार्मूला नंबर टू, V2 का active कैसे होगा एंड Passive कैसे होगा। Active से Passive कैसे बनाएंगे, इंट्रोगेटिव होगा तो Passive कैसे बनाएंगे एंड नेगेटिव होगा तो Passive कैसे बनाएंगे। प्लस आखिरी में हम लोग देखेंगे डायरेक्ट Passive। चूँकि अपना जो क्लास होता है, हमारा क्लास फोकस्ड है, स्पेशली मैं चाहता हूं कि आप जितना कंफर्टेबल आप hindi में हैं उतना ही कंफर्टेबल आप अंग्रेजी में भी हो जाए, ठीक है। Done, can I go? Yes Yes ना, Have some smile on the face also, understand?
Yes sir. Yes sir.
Good. Board दिख रहा है आपको, स्क्रीन दिख रहा है?
Yes sir.
वेल, तो फार्मूला नंबर टू एंड वो है V2। हम लोग देखते हैं बोर्ड पे active वॉइस एंड इस तरफ हो गया Passive वॉइस। एक सेंटेंस मैं एग्जांपल लेता हूं, वह पत्र लिख लिया। वर्ब का V2 आप बराबर सीख चुके हो। जब कोई काम समाप्त हो गया तो हम क्या लगाएंगे, वर्ब का V2। तो इस हिसाब से वह पत्र लिख लिया, ये V2 का केस है। आ, इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं आपको एक चीज़ दिखा देना चाहता हूं कि हाँ, ये दिखा देना चाहता हूं कि यहाँ पे मैं फार्मूला लिख देता हूँ। ये है हमारा वर्ब, वर्ब के बाद पहले वर्ब के बाद होता है ये है ऑब्जेक्ट, ये हो गया ऑब्जेक्ट। अब वर्ब से पहले होगा क्या होगा, वर्ब से पहले ये हो जाएगा सब्जेक्ट, ठीक है। ओके, तो subject verb plus subject. Active Passive का रिलेशन में मैं आपको दिखा देता हूँ कि active में वर्ब का असर किस पे होगा, ये ऑब्जेक्ट पे होगा, और Passive में वर्ब का असर किस पे होगा, ये सब्जेक्ट पे होगा। ये आप ऑलरेडी बराबर से सीख चुके हैं। ये हमारा active का सेंस होगा, वॉइस के पहले वीडियो में आपको दिखाया हूँ। और ये हमारा कौन सा सेंस होगा, ये हमारा होगा Passive का सेंस, ठीक है। अब समझना आसान होगा। तो वह पत्र लिख लिया, पत्र किसने लिखा, सब्जेक्ट ने लिखा। पत्र किसने लिखा, सब्जेक्ट ने लिखा। तो ये active हुआ कि Passive? Active हुआ। तो इसका अगर हम ट्रांसलेशन बनाएंगे तो क्या लिखेंगे, वह पत्र लिख लिया, पहले सब्जेक्ट फिर वर्ब फिर ऑब्जेक्ट। यहाँ पे वर्ब वर्ब के V2 फॉर्म में जाता है तो हम लिखेंगे ही उसके बाद वर्ब हमारा हो गया we to, तो राइट का V two wrote and then क्या लिखा, अ लेटर। इस हिसाब से यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि सब्जेक्ट जो है वो खुद से काम किया है, इसलिए Active हुआ, इसका ट्रांसलेशन बन गया ही रोट ए लेटर। जब इसका हम Passive देखेंगे तो जैसा कि आप जानते हैं कि वर्ब का असर Passive में सब्जेक्ट पे होता है, तो हम इस ऑब्जेक्ट को ही, ये जो ऑब्जेक्ट यहाँ पे ये जो दिख रहा है, इसे हम सब्जेक्ट बना दे रहे हैं, क्योंकि जो वर्ब यहाँ पे आएगा उसका असर वापस इस पे आना है, ठीक है। वह पत्र लिखा, चाहे सब्जेक्ट में लेटर हो या ऑब्जेक्ट में हो, लेकिन हर हाल में वर्ब का असर इसी पे आना है। यही कारण है कि दिए गए Active को जब हम Passive बनाएंगे तो ऑब्जेक्ट को क्या कर देंगे, सब्जेक्ट बना देंगे। ये ऑलरेडी आप पहले देख चुके हो, ठीक है। तो हो गया अ लेटर। अब आता है कि अगर इस वर्ब के पास हेल्पिंग वर्ब, रूल नंबर टू बोलता है कि अगर हेल्पिंग वर्ब है तो लेकर आओ। तो क्या इस वर्ब के पास हेल्पिंग वर्ब है? नहीं, इस वर्ब के पास हेल्पिंग वर्ब नहीं है। तो रूल नंबर थ्री बोलता है वर्ब के फॉर्म को देखो, आपने देखा तो वर्ब का we to मिला। अब we to Passive में क्या बनेगा, वाज और वर प्लस we three. ये बराबर से ऑलरेडी बताया जा चुका है वॉइस के पहले वीडियो में कि we to जब Passive होगा तो बनेगा was were plus V three. इस हिसाब से अगर हम इसको ट्रांसलेशन बनाएंगे तो अब ये हमारा लेटर सब्जेक्ट हो गया, रोट हमारा was were plus V three के साथ वाज रिटर्न हो गया। अब चूंकि बताना पड़ेगा किसके द्वारा, इसलिए बताना पड़ेगा चूंकि मैं Active को Passive बना रहा हूँ तो हम डूअर जिस, जिसने काम किया उसे हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं। तो हम क्या लिखेंगे, a letter was written by him, पत्र लिखा गया उसके द्वारा। अब आप इसकी hindi देखिए, पत्र लिखा गया। अब आप अगर इसे समझने की कोशिश करेंगे तो Passive का पहचान ही है। अभी Passive में ये क्या है हमारा, ये जो पत्र है हमारा क्या है, सब्जेक्ट है। तो पत्र अपने आप तो नहीं लिखाएगा, कोई इसे लिखेगा तो Passive का पहचान क्लियर है कि Passive में सब्जेक्ट पे काम किया जाता है और Active में सब्जेक्ट खुद काम करता है। तो हो गया पत्र लिखा गया। अब अगला है उसके द्वारा, चूंकि यहाँ पे बाय हिम लिखना जरूरी है क्योंकि हम किसी Active को Passive बना रहे हैं। हम लोग एक और एग्जाम्पल देखते हैं, दिख रहा है, राधा गीत गाई, मतलब गीत को गाने का काम हो गया और गाई मतलब खत्म हो गया, तो वर्ब का we to हुआ। हम इसे ट्रांसलेट कर देते हैं तो क्या लिखेंगे, राधा, गीत गाने का English होता है सिंग और इसका we to होगा सैंग। तो राधा सैंग, क्या गाई, अ सॉन्ग। स्क्रीन पे एकदम क्लियर दिख रहा है कि राधा गीत गाई, राधा सैंग अ सॉन्ग। जब आप इसे Passive बनाएंगे तो दिए गए ऑब्जेक्ट को हम पहले सब्जेक्ट बनाएंगे, तो ये ऑब्जेक्ट हमारा ये सब्जेक्ट बन गया। दिए गए हेल्पिंग वर्ब होगा तो लेकर आएंगे, we to के पास हेल्पिंग वर्ब नहीं होता है, ऐसा आपको जानकारी ऑलरेडी मिल चुका है। तो राइट, हम we three rule में जाएंगे, रूल के तीन नंबर पे जाएंगे, थ्री रूल को देखेंगे तो वहाँ लिखा होता है कि we to अगर मिलेगा Active में तो Passive क्या बनेगा, was were plus V three.
इस हिसाब से सैंग हो गया वाज संग एंड किसके द्वारा, तो बाई राधा। समझने की बात ये है कि active और Passive का जो मेन अंतर है वो आप समझ चुके हैं। और ये V2 जो है जब ये Passive में जाएगा, ये जो V2 है जब ये Passive में आएगा, आप देख पा रहे हो हाँ या ना?
Yes sir.
तो ये V2 जब Passive में जाएगा तो ये क्या बनने वाला है, ये ये बनने वाला है was were plus V three. ऐसे ही आप यहाँ देख लो, ये active का V2, ये जो V2 है जब ये Passive में जाएगा, राइट, जब ये जब ये Passive में जाएगा तो ये V2 फिर क्या बनेगा, यहाँ पे ये बनेगा V2, ये बनेगा वाज प्लस V3। तो Radha sang a song, Passive हुआ a song was sung by Radha. आप हिंदी देख लीजिए, गीत गाया गया राधा के द्वारा, मतलब गीत जो है इस पे वर्ब का असर आ रहा है, इसे किसी के द्वारा गाया गया है, तो सब सब्जेक्ट पे कोई काम कोई और, सब्जेक्ट पे काम कोई और करता है तो वो होता है Passive. इस तरह से क्लियर हो गया कि Radha sang a song, a song was sung by Radha. अब हम लोग आगे देखते हैं फार्मूला इसका। अपना फार्मूला होता है जैसा कि मैंने ऊपर यहाँ लिखा है, सब्जेक्ट वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट। तो यहाँ मैंने सब्जेक्ट डाल दिया, यहाँ ऑब्जेक्ट डाल दिया। Active हो या Passive हो, फार्मूला अपना सेम होता है, subject verb plus object. And subject and object या तो नाउन होता है या प्रोनाउन होता है, तो कभी बदलता नहीं है, क्योंकि टाइम के हिसाब से और एक्शन के हिसाब से सब्जेक्ट हमारा नहीं बदलता है, ठीक है। तो अभी हम अगर <clears throat> फॉर्मूले की बात करें तो यहाँ बीच में V2 आ जाएगा, कौन सा फॉर्म आएगा, V2।
B.
अब ये V2 को Passive में क्या बनना है, ये लगातार डिस्कस हो गया, तो सब्जेक्ट हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया और V2 बीच में आ गया, तो V2 क्या बना, was were plus V3। आप फार्मूला में देखिए कि मैंने बाई नहीं लिखा है, रीजन ये है कि बाई अगर मैं फार्मूला में लिख दूं तो आप ये मानेंगे कि हर बार बाई बाई लगाना है, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है, है ना। तो बाई क्यों लगाएंगे, जब बताना होगा तो ये माइंड में रहेगा कि जब मुझे बताना होगा कि किसके द्वारा, तो सबके आखिर, सबसे आखिर में हम बाई लगा देंगे, ठीक है। अब हम लोग इसको देखते हैं इंट्रोगेटिव में, आप स्क्रीन पे बने रहें। Passive of interrogative sentence, interrogative का मतलब है कि आपसे सवाल किया जाएगा, एम आई राइट?
Yes.
मतलब यहाँ पे सवाल पूछा जाएगा। तो सवाल जब पूछा जाएगा तो जैसा कि V2 के पास तो हेल्पिंग वर्ब है नहीं, और अगर कोई सवाल जिससे हाँ या ना का जवाब होगा उसके लिए हेल्पिंग वर्ब बाहर चाहिए। तो हमने टेंस में देखा है कि वहाँ पे कॉन्सेप्ट है कि V2 के पास जब हेल्पिंग वर्ब नहीं होगा तो V2 क्या करेगा, बोरो करेगा, है ना। वेरी गुड। तो अब हम लोग एक सेंटेंस एग्जांपल लेते हैं पहले, Active और ये हो गया हमारा Passive। एक सेंटेंस ले लिया हम लोगों ने, ठीक है। सेंटेंस क्या है, वह पत्र लिख लिया। मैं क्या वह पत्र लिख लिया डायरेक्ट नहीं लिखा हूं, वजह यह है कि मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि अगर ये इंट्रोगेटिव में होगा तो हम कैसे बनाएंगे, इसके लिए हमको करना क्या पड़ता है। तो मैंने एक नॉर्मल सेंटेंस लिया है पहले कि वह पत्र लिख लिया, और इसकी ट्रांसलेशन आपको पता है, तो ही wrote a letter. ये ऑलरेडी हम लोग सीख चुके हैं। जब हम Passive में जाना बनाने जाएंगे, अभी हमने नॉर्मल सेंटेंस लिया, वह पत्र लिख लिया, he wrote a letter, Passive बनाएंगे तो अ लेटर सब्जेक्ट हो गया एंड हमारा वाज रोट जो है वो we three हो गया and V three means was were या प्लस we three, तो वाज रिटन हो गया, तो अ लेटर वाज रिटन किसके द्वारा, तो बाय हिम, ठीक है। अगर मैं इसका हिंदी देखूं तो हो गया पत्र लिखा गया है उसके द्वारा, ठीक है। अब सेंटेंस में देखने की बात यह है, मैं अभी पहले इस क्या को हटा देता हूं। अब देखो क्या नहीं है, वह पत्र लिख लिया, ही रोट अ लेटर, इसका Passive हो गया a letter was written by him, और हिंदी हो गया पत्र लिखा गया उसके द्वारा। अब मैं सेंटेंस के Active में क्या को लेकर आता हूं, देखिए क्या आ गया, देख रहे हैं, ये देखो, ये अभी मैं क्या लाता हूं, क्या आ गया, ठीक है। तो अब क्या सेंटेंस हो गया, क्या वह पत्र लिख लिया, तो ये क्या वह पत्र लिख लिया, तो यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन मार्क आ जाएगा, ठीक है, ये क्वेश्चन मार्क आ गया, राइट, क्या वह पत्र लिख लिया। तो यहाँ अगर मैं इस क्या को हटा दिया, मान लो इस क्या को मैं हटा देता हूं, तो बचा क्या, वह पत्र लिख लिया, इसका ट्रांसलेशन बना हुआ है ही रोट अ लेटर। क्या के लिए एक रूल के हिसाब से मुझे यहाँ पे क्या करना चाहिए, यहाँ पे दिए गए इस वर्ब के हेल्पिंग वर्ब को यहाँ पे लाना चाहिए, यहाँ पे हमको इस वर्ब के हेल्पिंग वर्ब को लाना चाहिए, ठीक है। लेकिन वर्ब के we to के पास हेल्पिंग वर्ब नहीं होता है, तो जब है नहीं तो लाएंगे कैसे। तो आपको वर्ब के फॉर्म पढ़ाने के वक्त बताया गया है कि जब we to को हेल्पिंग वर्ब चाहिए और नहीं है तो we to क्या करेगा, बोरो करेगा।
बोरो करेगा।
एंड बोरो में क्या मिलने वाला है, डिड मिलने वाला। We to जब बोरो करेगा तो क्या मिलेगा, डिड मिलेगा। तो मैं नीचे दिखाता हूं आपको, ठीक है, डिड मैं बात कर रहा था, चलो पीछे आते हैं हम लोग। तो क्या को हटा दिया, तो वह पत्र लिख लिया, ही रोट अ लेटर, ठीक है, या Passive हो गया, लेटर वाज रिटन बाय हिम, क्या लेकर हम आ गए, तो क्या की वजह से इस we to के पास, ये जो we to है इसे क्या चाहिए, हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे इसके पास है नहीं, तो हम एक दूसरे सेंटेंस में देखते हैं, बेहतर होगा। तो ये we to, ये जो we to है क्या के लिए उधार में क्या लेगा, did लेगा, मैंने नीचे लिख दिया है डिड लेगा, तो डिड लिया, तो अब अगर ये we to अगर डिड ले लिया हेल्पिंग वर्ब तो we to क्या बन जाएगा, we one बनेगा, क्योंकि डिड अपने आप में पास्ट है।
Did
तो अब हम नीचे अगर सेंटेंस को लिखते हैं, मैं यहाँ पे सेंटेंस को डिड नहीं लिख के मैं नीचे लेके चलता हूँ, तो क्या हो जाएगा, did he and road, चूंकि डिड आ गया तो अब क्या बन गया, राइट। अब देख पाएंगे ये रोट बन गया हमारा बी वन, ये रोट बन गया हमारा बी वन, चूंकि ये हमारे पास आ गया डिड और did do से बना है, ये हो गया पास्ट टेंस, तो हो गया did he write a letter, मतलब क्या वह पत्र लिख लिया। ये जो हमारा सेंटेंस है यहाँ पे, ये जो आप देख पा रहे हैं, मैं इसे राउंड करके दिखाता हूँ कि क्या वह पत्र लिख लिया, इसका ट्रांसलेशन क्या बना, did he write a letter. ये आप बराबर से ये आप समझ गए, इसका ऐसे बना, ठीक है, ये ऐसे बना, did he write a letter, ठीक है। अब हम Passive में लेके जाते हैं इसकी, अ, नहीं, क्या को हम Passive में लेकर आते हैं, ठीक है। अब देखेंगे यहाँ पे आ गया क्या, क्या वह पत्र, क्या पत्र लिख लिया गया। तो रूल के हिसाब से क्या के लिए हेल्पिंग वर्ब बाहर जाना चाहिए, तो इस we to के पास हेल्पिंग वर्ब नहीं था, हाय, इस we to के पास हेल्पिंग वर्ब नहीं था, तो हमने क्या उधार लिया, डिड, तो ये उधार वाला है। लेकिन जब ये we to Passive बनता है, आप ध्यान से देखिए, जब ये we to Passive बना तो we to क्या बन गया, we to क्या बना, राइट, we to जब Passive बना तो बना was were plus V three.
Was were
तो we to के पास Passive में तो खुद का हेल्पिंग वर्ब है, Active में आप यहाँ देखिए इसके पास हेल्पिंग वर्ब नहीं, इसलिए हमने उधार लिया, ठीक है।
Yes.
लेकिन we to के पास Passive में खुद का हेल्पिंग वर्ब है, तो क्या ये उधार लिए गए हेल्पिंग वर्ब को ले जाने की जरूरत है?
No, sir.
नहीं जरूरत है। तो इसने उधार लिया था, आज टाइम आया चुकाने का, चुका दे रहा है। अब जब ये Passive में जाएगा तो Passive में इसे उधार ले जाने की जरूरत नहीं है, इसलिए कि we to Passive में वाज वे प्लस we three बन गया, राइट। तो अब हमें क्या करना है, तो ये जो वाज है इसे हम कहाँ लेके जाएँगे, तो इस वाज को यहाँ से उठा के हम कहाँ ले जाएँगे, सब्जेक्ट से पहले ले जाएँगे, ठीक है, ये ले जाए। मैं अगले सेंटेंस में दिखाता हूँ, ये देखिए वाज आ गया, वहाँ से सेंटेंस से ये वाज आया। अब बचा हुआ क्या रहा, तो लेटर रिटन बाय हिम। इस तरह से क्लियर हो गया कि अगर इंट्रोगेटिव होगा तो हमारे Active में उधार लेना पड़ेगा, लेकिन Passive में लेने की ज़रूरत नहीं है। और इंट्रोगेटिव में सेंटेंस हमेशा हेल्पिंग वर्ब कहाँ जाएगा, सब्जेक्ट से बाहर। तो आपने सीखा कि Active से Passive कैसे बनाएँगे, आपने सीखा इंट्रोगेटिव से नेगेटिव Passive कैसे बनाएँगे। लास्ट में आपको दिखाता हूँ, सेकेंड लास्ट स्पेशली, कि अगर हमारे सेंटेंस जो है वो नेगेटिव में होगा, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, Passive ऑफ नेगेटिव सेंटेंस, एक तरफ Active है दूसरी तरफ Passive है। पहले मैं नॉर्मल सेंटेंस लेता हूँ, वह पत्र लिख लिया, नहीं मैं नहीं लिखता हूँ, पहले दिखा देता हूँ कि नॉर्मल हमारा कैसे बनेगा। क्या है बना, वह पत्र लिख लिया, इसकी ट्रांसलेशन होगा ही लिखना we to है, लिख लिया तो he wrote and then a letter, am I right. अब हम लेकर आते हैं इसमें वह पत्र नहीं लिख लिया, ठीक है। चलो मैं एक सेकंड पीछे चलता हूँ। वह पत्र लिख लिया, he wrote a letter already बना हुआ है, इसका आप Passive भी बना लो तो अ लेटर एक्ट सब्जेक्ट हो जाएगा, रोट we to हो जाएगा, sorry wrote was were V three हो गया, तो लेटर वाज रिटन एंड किसके द्वारा, बाय हिम। इसके हिंदी की बात करें तो क्या हो गया, पत्र लिखा गया उसके द्वारा। अभी आप एक नॉर्मल सेंटेंस देख पा रहे हैं बोर्ड पे कि वह पत्र लिख लिया, ही रोट, रोट अ लेटर, पत्र लिखा गया उसके द्वारा, a letter was written by him. अब सेंटेंस में हम नॉट लेकर आते हैं, आप देख पा रहे हैं नॉट लेकर आया, तो नॉट जो है एज ए वर्ड एडवर्ब होता है। नॉट कौन होता है? Not word as a adverb होता है, ठीक है। तो एडवर्ब का जगह जो है यहाँ पे फिलहाल अगर हम नॉट की बात करें तो वर्ब से पहले होगा। तो रूल के हिसाब से इस वर्ब से पहले यहाँ पे हमको नॉट इससे पहले लिख देना चाहिए, राइट। लेकिन नॉट ग्रामर बोलता है कि बगैर हेल्पिंग वर्ब के टेंस में नहीं आ सकता। टेंस का मेरा मतलब है कि वो वर्ब जो टाइम को बताता है उस वर्ब में बगैर हेल्पिंग वर्ब के नॉट नहीं आ सकता और इसके पास है नहीं। तो जब भी we to को हेल्पिंग वर्ब की जरूरत पड़ेगा और नहीं है तो उदाहरण में क्या लेगा, डिड. अब यहां देखिए सेंटेंस ही हो गया, राइट। एंड अब चूंकि ये we to not के साथ आएगा, ये नॉट के साथ आना है, तो नॉट कभी भी अकेला नहीं आ सकता, तो we to का हेल्पिंग वर्ब क्या मिलेगा, डिड मिलेगा। इसलिए नॉट किसके साथ यहाँ पे आया, तो ही डिडंट या ही डिड नॉट. अब चूंकि डिड आ गया तो वर्ब क्या बनेगा, बी वन बनेगा। अब देख पा रहे हो, तो he did not write and क्या नहीं लिखा, अ लेटर। मतलब कि इस we to को जब नॉट चाहिए तो नॉट तो आया, ये नॉट आया, लेकिन नॉट बगैर हेल्पिंग वर्ब के नहीं आ सकता है, इसलिए इस we to ने ये नॉट को लिया उधार में। और चूंकि ये नॉट हमारा पास्ट टेंस है तो we one we to बन जाएगा we one, इस तरह से बन गया he did not write a letter. अब अगर हम Passive में जाएंगे, ध्यान दीजिए, तो अगर हम Passive में जाएंगे तो यहाँ Passive में मैं hindi अ लेटर आ गया, ठीक है। अभी उसके बाद वाज भी आ जाएगा। ये जो डिड है ये उधार वाला है और इसे Passive में ले जाने की जरूरत है नहीं, क्योंकि we to Passive में बनता है was were plus V three, तो अ लेटर वाज तो आ गया। अब आसानी से हम यहाँ पे was was plus V three आ गया, लेटर वाज रिटन। अब चूंकि नॉट चाहिए तो नॉट देखिए, नॉट कहाँ आएगा, सब्जेक्ट के सॉरी हेल्पिंग वर्ब के बाद वर्ब से पहले। तो इस जब we three के Passive को ऑलरेडी हेल्पिंग वर्ब है वाज के रूप में, तो डिड लाने की जरूरत नहीं है। इस हिसाब से बना a letter was not written किसके द्वारा, बाय हिम। अब आप हिंदी देखिए, हिंदी क्या बन गया, पत्र नहीं लिखा गया उसके द्वारा। मतलब अब इस सेंटेंस को मैं इसे राउंड करके दिखाता हूं, वह पत्र नहीं लिखा, ठीक है। इसका ट्रांसलेशन क्या बना, he did not write a He did not write a letter. ऐसे ही इस हिंदी का पत्र नहीं लिखा गया, इस हिंदी का, ठीक है, इस हिंदी का ट्रांसलेशन क्या बना? A letter was not written, was not written by him. मैंने आपको बीच में एक लाइन एक्स्ट्रा दिखाया ये समझाना आसान करने के लिए। मैं उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। अगर इनकेस प्रॉब्लम हो तो आप मेरे नंबर पे कॉल कर सकते हैं, मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, मैं ज़रूर आपके प्रॉब्लम का ख्याल करूँगा, मैं आपको कोशिश करूँगा आपको समझाऊँ, ठीक है। लास्ट हम दो मिनट और आपका लेंगे जहाँ पे हम आपको, अभी हमने देखा Active से Passive बनाओ, नेगेटिव का Passive बनाओ, इंट्रोगेटिव का Passive बनाओ। हम्म? हाँ, मैं पाँच मिनट में फ्री हो जाऊंगा, आप जीडी क्लास में देख लीजिए ना। हाँ, नेगेटिव का Passive बनाओ। अब जो हम लोग देखने वाले हैं वो है डायरेक्ट Passive। और डायरेक्ट Passive क्यों देखेंगे? जब आप English बात करने की कोशिश करते हैं और जब बात कर रहे होते हैं वहाँ पे कोई Active नहीं देता आपको Passive बनाने, बल्कि आपके पास सेंटेंस ही आता है Passive का। जैसे मुझे बोला गया आप चले जाओ, मुझे बोला गया मतलब किसी ने मुझे बोला, तो ये हो गया हमारा Passive सेंटेंस। तो अगर हमारे पास डायरेक्ट Passive बनाने का आइडिया नहीं होगा तो फिर हम फंस जाएंगे और अपनी बात को हम English में नहीं रख पाएंगे। तो हम लोग अभी सीखने जा रहे हैं डायरेक्ट Passive। ऊपर स्क्रीन पर देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है, डायरेक्ट Passive। ये देखिए Active हो गया और ये Passive हो गया। आपको बराबर याद है कि V2 जब हमारा Passive बनेगा, ये आपको याद कर लेना है। V2 जब Passive बनेगा तो क्या बनेगा? Was were plus V3। मैं एक यहाँ पे सेंटेंस लेता हूं, बच्चों को अंग्रेजी पढ़ाया गया। क्या है? बच्चों को अंग्रेजी पढ़ाया गया। तो आप क्या करें, पहले वर्ब का फॉर्म क्लियर करें। क्या करें? वर्ब का फॉर्म। तो बच्चों को अंग्रेजी पढ़ाया गया, मतलब बच्चे को अंग्रेजी पढ़ाने का काम हो गया। तो बच्चों को अंग्रेजी पढ़ाने का काम हो गया, मतलब कौन सा फॉर्म हुआ? V2। Very good, तो V2 हो गया। तो अब चूंकि सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट तो बदलेगा नहीं, बदलना सिर्फ वर्ब को है, हमारा वर्ब हो गया क्लियर V2। अब अपने को ये पता करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ जो वर्ब है हमारा, ये जो वर्ब है ना, ये जो वर्ब है, इसके दो रास्ते हैं। ये वर्ब चलेगा एक Active के रास्ते, ये देख पा रहे हैं, और यही वर्ब चल सकता है किसके रास्ते? Passive के रास्ते। क्योंकि Active के रास्ते में V2 V2 ही होता है, और Passive के रास्ते में V2 क्या होता है? Was were plus V3। तो अभी हमने देखा वर्ब का V2 मिला। तो अब इसको बनाने से पहले ये चेक करना जरूरी है कि इसका रास्ता कौन होगा, Active वाला या Passive वाला। तो इसके लिए आप क्या करें, आप सब्जेक्ट के पास चले जाएं। सब्जेक्ट क्या है? बच्चा। तो अब आप चेक करो कि बच्चा ने किसी को पढ़ाया या किसी ने बच्चे को पढ़ाया। क्या है कहानी? बच्चा ने किसी को पढ़ाया या बच्चे ने किसी को पढ़ाया?
बच्चा को किसी ने पढ़ाया या किसी ने बच्चे को पढ़ाया? तो किसी ने बच्चे को पढ़ाया, मतलब बच्चा ने किसी को नहीं पढ़ाया, किसी ने बच्चे को पढ़ाया। तो हमारा we to तो मिला, लेकिन we to अब हमको चेक करना है active Passive. तो हमें पहले मिला वर्ब का कौन सा फॉर्म, इस सेंटेंस के हिसाब से मिला हमको वर्ब का we to. And रास्ता कौन है वर्ब का we to में, कौन से रास्ते से हम चलने वाले हैं? तो Passive रास्ते से। अब अब देख लो कि we to अगर Passive के रास्ते को अपनाएगा तो यहाँ देखिए ये we to अगर Passive के रास्ते जाएगा तो क्या बनेगा, ये देखो was were plus V three. तो आपको पता है सब्जेक्ट से पहले सॉरी वर्ब से पहले सब्जेक्ट होता है, तो हम यहाँ लिख देंगे the children, ये सब्जेक्ट आ गया। अब चाहिए we to, रास्ता है Passive, तो we to बनेगा वाज वर। तो वाज अगर सिंगुलर सब्जेक्ट होगा तो वर अगर प्लुरल सब्जेक्ट होगा तो the children plural है, इसलिए क्या लगेगा were, and then verb V three है ना। We to क्या बना, वाज या वर, तो we to children में क्या लगेगा वर, एंड वर्ब क्या लगेगा फिर V three. The children were taught, क्या पढ़ाया गया, अंग्रेजी पढ़ाया गया। इस तरह से ये बात बराबर क्लियर हो गया कि अगर we to हमारे पास आता है तो सबसे पहले समझने की ज़रूरत है कि we to के पास कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं होता। We to को हम लगाते हैं सिर्फ एक वजह से, चाहे वो active हो या Passive हो, इससे फर्क नहीं पड़ता। वजह क्या है we to का? वजह यह है कि active में सब्जेक्ट काम, हाँ we to में कहाँ लगाते हैं, जब काम समाप्त हो गया, राइट। ये active में होगा तो we to होगा, और यही we to Passive होगा तो क्या होगा, was were plus V three. मैं उम्मीद करता हूं आप इसे याद कर लेंगे कि active से Passive कैसे बनाते हैं और we to Passive में क्या बन जाएगा, ठीक है। इस तरह से मैंने आपको पूरी तरह से we to का active और Passive समझाया हूं। आप अपने इस समझने के बाद अपनी हिंदी को अंग्रेजी में बात करें, डायरेक्ट Passive बनाएं, active से Passive बनाने की कोशिश करें, ये आपको मदद करेगा अंग्रेजी बात करने में। अगर कोई आपको कहता है कि बगैर ग्रामर के अंग्रेजी सीख सकते हो, जी नहीं, आप नहीं सीख सकते हैं। वजह यह है कि वो लोग सीख सकता है जहाँ पे 24 घंटा अंग्रेजी बात होता है। अगर आप उस माहौल में होते हैं जहाँ पे 24 घंटा अंग्रेजी बात नहीं होता, एक घंटा आप क्लास करते हैं, डेढ़ घंटा क्लास करते हैं, तो आपको ग्रामर सीखना चाहिए, क्योंकि ग्रामर हेल्प करता है हमारा हिंदी active से सॉरी हमारा हिंदी English में ट्रांसलेशन कैसे होगा। ये बात ज़रूरी है कि बोलना सीखने के लिए सबसे मेन काम है सुनना एंड नकल करना। तो स्टार्टिंग में गलत मायने नहीं रखता, लेकिन धीरे धीरे गलत पे आपको कंट्रोल करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो हमारे वीडियो को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड दोस्तों में शेयर जरूर करें, ठीक है। और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि मैं कोई भी वीडियो अगर अपलोड करूंगा तो आपको बराबर से नोटिफिकेशन मिलेगा और आप इसका फ़ायदा उठा पाएंगे। Thank you very much, good bye and take care.